Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप घर पर बहुत ही आसानी से मैनिक्योर पेडिक्योर कर सकते हैं। और पार्लर जाना तो हम सबको पसंद है, लेकिन पार्लर में पैसे बहुत लगते हैं, लेकिन घर पे ही कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो घर पे ही बहुत ही ईजिली आप मैनिक्योर पेडिक्योर कर सकते हैं। इसका रिजल्ट जो है ना वो पार्लर से भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। रिजल्ट देख के आप कभी भी वापस से पार्लर जाके मैनिक्योर पेडिक्योर में अपने पैसे वेस्ट नहीं करेंगे। पे तो ऐसे भी हम फेशियल कराते रहते हैं, लेकिन हाथ पैर हमारे ड्राई रहते हैं, काले भद्दे दिखते हैं। तो इंस्टेंट अगर रिजल्ट चाहिए ना तो इसका इस्तेमाल कीजिए। आगे बढ़ने से पहले अगर video थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा।
तो इस रेमेडी को तैयार करने के लिए
आपको क्या करना है ना कि आपको एक खाली बाउल में यहाँ पे लगभग आधा चम्मच टर्मरिक लेना है, यानी कि हल्दी। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी है तो आप उसका इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। हल्दी जो है skin whitening के लिए बहुत अच्छा होता है, साथ में स्किन को फेयर ब्राइटन करता है, इसलिए उपटन में हल्दी का इस्तेमाल अक्सर किया जाता है। उसके बाद हमें क्या करना है ना कि हमें एक शैम्पू का पाउच लेना है और आप किसी भी ब्रांड का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। शैम्पू का यूज़ हम अपने बालों की सफाई के लिए तो करते ही हैं, साथ में ये हमारे स्किन की सफाई के लिए भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग होता है। स्किन में जो भी डेड स्किन सेल है, स्किन को जो क्लींजर चाहिए वो शैम्पू देता है और स्किन की जो बरसों पुरानी जो मैल गंदगी है उसको हटाने में ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। आप इसके बदले शावर जेल भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है तो। इसको अच्छे से मिक्स करना है, ध्यान रहे इसको अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अच्छे रिजल्ट के लिए। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लेना है हाफ लेमन, यानी कि आधा कटा हुआ नींबू का पूरा रस, जो आपके स्किन के लिए एक नेचुरल ब्लीच की तरह काम करेगा। स्किन की जो गंदगी है उसको दूर करेगा, स्किन का जो डार्कनेस है, कालापन है उसको हटाएगा और स्किन को फेयर ब्राइटन करने में ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ये एक नेचुरल ब्लीच होने के साथ इसमें विटामिन सी भर भर के होता है, जो skin whitening के लिए बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है।
तो देखा ना दोस्तों
तो कितना आसान है इसको बनाना, यूज़ करना। जो भी चीज़ हमने अभी तक इस्तेमाल किया है आपने नोटिस किया होगा, सब घर पे बहुत ही ईजिली मौजूद होता है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक विटामिन ई कैप्सूल का पूरा जेल, जो हमारे स्किन में ग्लो लाता है, स्किन को हेल्दी बनाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यहाँ पे नारियल का तेल यूज़ कर सकते हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहती हूँ, अच्छी तरह से पहले इसको स्क्रब करते हुए लगा लीजिए अपने पूरे हाथ पैर में। पंद्रह मिनट के लिए आपको छोड़ना है। उसके बाद नींबू हमने इसमें डाला था उसका जो छिलका बच गया था उससे आपको इसको स्क्रब करते हुए उतारना है।
जो।
इससे स्किन की जो गंदगी है वो निकल जाए।